Hello everyone, welcome to my channel Bhadani food corner. अगर आप लोगों को कुछ चटपटा और नया और झटपट बना करके खाना है तो ये नाश्ता आप सभी लोगों के लिए, यकीन मानिए फ्रेंड्स, बाज़ार का टेस्ट भी आप लोग भूल जाएंगे, इतना ज़्यादा ये टेस्टी बनके तैयार होता है। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें आलू लेना है, तो यहाँ 7 से 8 आलू को मैं अच्छे से धो करके साफ कपड़े से पोंछ ली हुई हूँ। और आलू का साइज हमें छोटा वाला ही लेना है, इससे छोटा हो चलेगा, इससे बड़ा मत लीजिएगा, नहीं तो पकने में बहुत ज़्यादा टाइम ले लेता है। उसके बाद आलू को हमें करना है फ्राई। तो एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए मैं यहाँ पे रख दी हुई हूँ और एक एक करके सारे आलू को डाल देंगे। आलू फ्राई करते समय ध्यान रखना है कि गैस के फ्लेम को हमेशा कम करके ही फ्राई करें, नहीं तो आलू ऊपर से जल जाएगा और नीचे से कच्चा रह जाएगा। और आलूओं को लो फ्लेम में करके फ्राई कीजिएगा तो अंदर तक बहुत ही अच्छे से पक जाता है। थोड़ा टाइम लग जाता है बट अंदर तक अच्छे से पकता है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, 5 से 6 मिनट का ही टाइम लगता है। और उतनी देर में देखिए आलू का जो कलर है इस तरह से चेंज होता जाएगा। जैसे जैसे फ्राई होगा इसका जो स्किन है इस तरह से चेंज हो जाएगा। आलू फ्राई हुआ है या नहीं कैसे पता चलेगा हमें, तो क्या करेंगे, एक नाइफ़ या फिर फोक लेंगे और आलू के अंदर इस तरह से डाल करके देखेंगे। थोड़ा सा भी टाइट लग रहा है, अंदर में फंस रहा है, इसका मतलब आलू अच्छे से नहीं पका है। तो जो आलू नहीं पका है उसे तेल में ही रहने देंगे और जो अच्छे से पक चुका है उसे निकाल लेंगे। तो इस तरह से अंदर डालते जाइए। जब अंदर चाकू को अंदर घुसाएंगे तो आपको खुद समझ में आएगा कि कच्चा है या फिर अच्छे से पक गया है। तो निकाल लेंगे और जो नहीं पका है उसे फ्राई कर लेंगे थोड़ी देर के लिए। और यहाँ पे बिना छीले आलू को मैं फ्राई किए हुए हूँ, आप चाहे तो इसे छील के भी फ्राई कर सकते हो। और ये देखिए, ये जो 3 आलू है इसे थोड़ी देर के लिए और फ्राई कर लेंगे। इसके बाद कोई भी कटोरी या ग्लास लेंगे और इस तरह से आलू को दबाएंगे तो बहुत ही आसानी से इस तरह से चपटा हो जाता है। ये देखिए, और थोड़ा सा इसे हाथों से इस तरह से शेप दे देंगे। और इन आलूओं को अगर आप क्रंची बनाना चाहते हो, क्रंची क्रिस्पी, तो दोबारा आप फ्राई कर सकते हो। आज मैं बिना फ्राई किए ही इसे बना रही हूँ इसी तरह से। तो इस तरह से थोड़े थोड़े हाथों से इस तरह से शेप दे दीजिए, बहुत आसानी से हो जाता है। इसके बाद कोई भी एक प्लेट ले लेंगे, प्लेट में लगाएंगे बटर पेपर, क्योंकि यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ aloo Pizza chat. तो इस तरह से हमें अरेंज करना होगा, तो इसीलिए एक प्लेट में बटर पेपर लगा दे, उसका सारा आलूओं को रख दे। अब बारी आता है आलू को चटपटा बनाने का। तो सबसे पहले नमक स्प्रिंकल करेंगे, इसके बाद काला नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, इसके बाद भुना हुआ धनिया पाउडर और भुना हुआ जीरा पाउडर। बहुत ही ज़्यादा चटपटा नाश्ता बनके तैयार होता है फ्रेंड्स, यकीन मानिए आपका बाज़ार का जो टेस्ट है ना भूल जाएंगे ये खाने के बाद, इतना ज़्यादा ये टेस्टी बनके तैयार होता है। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। और अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक एक पापड़ी रखेंगे। और पापड़ी की रेसिपी अगर चाहिए तो मेरे चैनल पे है, मैं लिंक डाल दूंगी, आप लोग देख सकते हो। और नहीं बनाना चाहते हो तो बाज़ार में भी बहुत ही आसानी से मिल जाता है। कुछ पापड़ी यहाँ पे तोड़ के भी डाल देंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। अब बहुत आसान है इसे बनाना। इसके ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ अनियन डालेंगे। इसमें अपने मनपसंद का कोई भी चीज़ डाल सकते हो, उबली हुई मटर, स्वीट कॉर्न, बेबी कॉर्न, जो भी आपको पसंद हो डाल सकते हो। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। इसके बाद टमाटो केचप डालेंगे। टमाटो केचप के जगह पे pizza सॉस भी लगा सकते हो। टमाटो केचप मैं इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि टमाटो केचप सभी के घर में बहुत ही आसानी से मिल जाता है, सभी के घर में रहता ही है। टमाटो केचप डालने के बाद आप इसमें मेयोनीज भी डाल सकते हो अगर आपको मेयोनीज पसंद है तो। इसके बाद चीज़ स्प्रिंकल कर देंगे। तो चीज़ आप कोई सा भी ले सकते हो, मैं यहाँ pizza वाला चीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। जो आपके यहाँ है वो आप इसमें डाल सकते हो। और चीज़ नहीं खाना है तो इसके जगह में पनीर भी ग्रेट करके आप डाल सकते हो। इसके बाद थोड़ा सा और अनियन डाल देंगे ऊपर से। अनियन डालने के बाद इसमें डालेंगे टमाटर। तो टमाटर को मैं इस तरह से छोटे छोटे पीस में कट करके लिए हुई हूँ, आप चाहें तो लंबे लंबे कट करके भी डाल सकते हो। उसके बाद डाल देंगे थोड़ा सा स्वीट कॉर्न। ये सारी चीज़ें ऊपर से फीका ना लगे तो यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया और मैं डाल रही हूँ और थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। चाट मसाला स्प्रिंकल करने के साथ आप इसमें pizza मिक्स, चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हो। इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमकीन सेव। तो ये aloo Pizza चाट बेक होने के लिए तैयार है। तो बेक करने के लिए यहाँ पे मैं एक कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ जिसे पहले से ही गर्म होने के लिए रख दी हुई हूँ। अब इसे रख देते हैं कढ़ाई में। तो इस कढ़ाई को मैं सिर्फ बेकिंग में ही इस्तेमाल करती हूँ। इस तरह से थोड़ा देखिए ख़राब हो चुका है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें रख देते हैं प्लेट को और ऊपर से ढक करके 2 से 3 मिनट के लिए सिर्फ हमें बेक करना, बहुत ज़्यादा देर तक बेक नहीं करना, लो फ्लेम में बेक करना। उतनी देर में जो चीज़ है अच्छे से मेल्ट हो जाएगा।
तो 2 से 3 मिनट के बाद इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए जो चीज़ है अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसे निकाल लेते हैं। और निकालने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स मिक्सअप डालिए और गर्मा गर्म इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए। तो देखा ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है। तो इस आसान सी रेसिपी को आप लोग ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अगर रेसिपी पसंद आती हो तो एक लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। साथ ही मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और नहीं पसंद आई हो तो कोई बात नहीं, आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हो, बट मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस रेसिपी में कहाँ कमी रह गई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.